हेलो बच्चों, आइए आज हम लोग अभी रिवाइज करेंगे in next two minutes house rent allowance. Sir house rent allowance क्या एग्जेम्प्ट होता है? हाँ जी बच्चे, होता है। उसके लिए दो कंडीशंस फुलफिल होनी चाहिए। पहली, एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को एचआरए के नाम से पैसा दे रहा हो। दूसरी बात, एम्प्लॉय जो है वो रेंट पे रह रहा हो, that he should be paying rent. अगर ये दोनों कंडीशंस फुलफिल हो रही हैं तो एम्प्लॉय को कुछ एग्जेम्पशन मिलेगी। एग्जेम्पशन तीन लिमिट्स निकाली जाती है एग्जेम्पशन के लिए, और जो तीनों में से सबसे कम होगा वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा। Limit number one, actual HRA received. Employer मान लो दस हजार पर मंथ दे रहा है तो दस हजार इंटू बारह, एक लाख बीस हजार एक्चुअल एचआरए रिसीव्ड हो जाएगा। Limit number B, rent paid minus ten percent of salary. जो भी रेंट एम्प्लॉय पे कर रहा है minus ten percent of salary. Sir इसमें सैलरी का क्या मतलब है? Basic plus DA forming part plus commission based upon fix percentage of turnover. Limit number C, fifty percent of salary या फिर forty percent of salary. Fifty percent of salary ली जाती है इन केस आपने किराए पे जो घर लिया है वो है दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, क्योंकि यहाँ पे रेंट ज्यादा होते हैं तो लिमिट भी ज्यादा आएगी क्योंकि फिफ्टी परसेंट हो रहा है। इसके अलावा कोई और स्टेट, यूपी, हरियाणा, तो क्या हो जाएगा बच्चे, फोर्टी परसेंट ऑफ सैलरी। इन तीनों में से जो सबसे कम आएगा वो आपका एग्जेम्प्ट हो जाएगा। सपोजिंगली लिमिट नंबर वन आई six lakh, limit number B I four lakh, limit number C I three lakhs. तो तीनों में से सबसे कम क्या है? थ्री लैक्स। रिसीव कितना हुआ था? सिक्स लैक्स। एग्जेम्प्ट कितना हो जाएगा? थ्री लैक्स। टैक्सेबल कितना हो जाएगा? थ्री लैक्स। लास्ट पॉइंट, अगर ड्यूरिंग द ईयर आपकी सैलरी में बढ़ोतरी होती है, लाइक योर सैलरी इंक्रीजेस, या फिर रेंट इंक्रीज हो जाता है, या एचआरए रिसीव बढ़ जाता है, या लोकेशन चेंज हो जाती है, तो हमको उसी साल में नहीं करते बच्चे, हम लोग उस ईयर को ब्रेक कर देते हैं। आई होप आपको जो मैंने क्लास में बताया था वो सारा का सारा रिवाइज हो गया। Thank you so much.